ठीक, चलिए आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे, बंगाल विभाजन 1905 का। और अब जितने भी मूवमेंट्स होंगे, जितने भी घटनाएं होंगी, सारे के सारे किसी न किसी अधिवेशन के इर्द गिर्द घूमेंगे, तो आपको जो कांग्रेस सेशन मैंने पढ़ाया वो ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। ठीक है, तो बात करते हैं बंगाल विभाजन की। देखो, एक वॉइसराय थे जिसका नाम था लॉर्ड कर्जन। इन लोगों का नाम लॉर्ड नहीं रहता था, जोड़ लेते थे आगे, ठीक, ताकि कोई प्रोनाउंस करे तो शुरुआत में ही लॉर्ड बोले, भगवान का दर्जा दे। ठीक है, तो नाम क्या था? लॉर्ड कर्जन, कर्जन। ठीक, इसका कार्यकाल था 1899 से लेके 1905। क्लियर, ये सब याद रखना होता है। वॉइसराय, वॉइसराय क्या होता है पहले ही बता दिया, जो ब्रिटिश भारत है, मतलब ब्रिटिशर्स के अधीन भारत, उसको गवर्न करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए कोई ना कोई एक सुप्रीम बॉडी चाहिए या सुप्रीम व्यक्ति चाहिए, तो लॉर्ड कर्जन उस समय वॉइसराय था। ठीक है, जैसे अभी प्रधानमंत्री वैसे वॉइसराय। क्लियर। अब ये क्या देखा कि सबसे ज्यादा राष्ट्रवाद की भावना, राष्ट्रवाद नेशनलिज्म की भावना कहां पनप रही है? बंगाल में। ठीक, बंगाल, क्योंकि जितने भी बुद्धिजीवी पहले सामने आए समाज में पैदा हुए, सब कहाँ? बंगाल में। राजा राममोहन रॉय, ज़्यादातर सबके सब कहाँ? बंगाल में। तो स्वाभाविक सी बात है वहाँ के लीडर स्थानीय, तो स्थानीय लोगों को जागरूक करने का प्रयास करेंगे, स्थानीय लोग पहले जागरूक होंगे। तो ये भाईचारे की भावना, राष्ट्रवाद की भावना सबसे पहले किधर पनप रही थी बोले से? बंगाल में। अब अंग्रेजों को ये मालूम था कि बहुत साल तक तो शासन नहीं कर पाएंगे, एक ना एक दिन भारत को छोड़ के जाना पड़ेगा, एक ना एक दिन भारत को आजाद करना पड़ेगा, लेकिन जब तक खींच सकते हैं तब तक खींचें। ठीक, तो उसके लिए लॉर्ड कर्जन ने एक तरीका अपनाया, फूट डालो और राज करो। ठीक है, फूट डालो और राज करो। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से स्पष्ट हो गया था कि भैया एकता में शक्ति है, है ना, इनको बस एक नहीं रखा जा सकता। तो फिर एक बार मौका मिल गया। उस समय बंगाल, अब बंगाल बोलूं मतलब बंगाल में क्या क्या शामिल था ये मैं बताता हूं। बंगाल में शामिल था आपका आज का वेस्ट बंगाल, आज का बिहार, आज का उड़ीसा, ठीक है, उसके बाद बांग्लादेश, असम, ये सब शामिल थे। ठीक, तो लॉर्ड कर्जन ने क्या बोला कि बंगाल की आबादी इतनी ज़्यादा है कि उसका एक साथ प्रशासन संभाल पाना मुश्किल है, तो क्या किया जाए। ये प्रशासनिक तंत्र का हवाला देते हुए उसने एक नीति अपनाई। उसने बोला कि भैया बंगाल विभाजन किया जाएगा। क्या किया जाएगा, उड़ती उड़ती खबर आई, ठीक है, इसने डिसाइड किया 1903 में डिसाइड किया। 1903 इंपॉर्टेंट नहीं है, 1905 इंपॉर्टेंट है। 1905 जुलाई 1905 में कंफर्म हो गया कि बंगाल पार्टीशन होना है, बंगाल पार्टीशन होना है, ये कंफर्म हो गया था जुलाई में, ठीक है। 1903 में बस ये विचार आया, ठीक है, क्योंकि इतना इतना बड़ा क्षेत्र था कि इसका प्रशासन संभाल पाना मुश्किल था। ऐसा किसका तर्क था, लॉर्ड कर्जन का, ठीक। कुछ हद तक सही भी था क्योंकि उस समय बंगाल की आबादी एक चौथाई थी, एक चौथाई मतलब पूरे भारत की पॉपुलेशन 32 करोड़ थी और अकेले बंगाल के पॉपुलेशन 8 करोड़ था, और क्षेत्र भी बड़ा था, इतने सारे एरिया आ ही रहे है ना। तो ये स्पष्ट हो गया कि भैया आगे चल के बंगाल का विभाजन होना है और बंगाल का विभाजन किया गया, ठीक है। ये आपका वेस्ट बंगाल कर दिए और इसको ईस्ट बंगाल कर दिए। वेस्ट बंगाल में क्या क्या आ गया, खुद ये वेस्ट बंगाल आज वाला, फिर बिहार, उड़ीसा और इधर ईस्ट बंगाल में बांग्लादेश वाला क्षेत्र आ गया, असम आ गया। इसकी राजधानी कैपिटल क्या थी, कोलकाता, और इसकी राजधानी ढाका, ठीक है। तो ये बंटवारा कर दिए। अब जैसे ये बंटवारा किए, कांग्रेस के अंतर्गत जो नरम दल पक्ष के नेता थे, अब ये नरम दल गरम दल क्या था ये मैं बताया था। कांग्रेस के अंतर्गत दो विचारधारा के लोग मौजूद थे उस समय, नरम दल, ठीक, नरम दल के जो नेता थे उन लोग पीपीपी मॉडल पे काम करते थे, प्रेयर, पेटिशन, प्रोटेस्ट, प्रार्थना, याचिका, विरोध। प्रार्थना करेंगे कि भैया ये सुधार ला दो प्लीज, ऐसा। याचिका रिट जैसे डालते हैं ना, चिट्ठी पत्री लिखेंगे। प्रोटेस्ट विरोध करेंगे, लेकिन विरोध एकदम शांतिपूर्ण विरोध रहता था जिसका कोई मतलब नहीं है, ठीक। जैसे मुंह फुला के कोई बैठ जाता है, अब खुद के बच्चे रहे और वो मुंह फुलाए तो आप उसकी मांगे मानोगे, पड़ोसी वाला बच्चा रहे तो थोड़ी मांगे मानोगे, नहीं मानोगे ना, जब तक कुछ गड़बड़ ना हो, ठीक है, ठीक है। <laughs> तो प्रेयर, पिटिशन, प्रोटेस्ट, तो लोग प्रोटेस्ट करते थे, उसका भी कोई कुछ खास अर्थ नहीं रह जाता था, ठीक। इसीलिए इसको क्या भिखमंगी राजनीति बोलते थे। जितने गरम दल के लोग रहते थे ना, इसके ऊपर आरोप लगाते थे कि क्या ये भिखमंगी संस्था, ऐसा बोल देते थे, ठीक है। उसी संस्था हम खुद भी थे, लेकिन ये बोले क्यों बार बार प्रार्थना, कुछ हुआ प्रार्थना कर रहे हैं, याचिका कर रहे हैं सिस्टम। लेकिन गरम दल लोगों का अलग तरीका रहता था, विरोध करने का तरीका अलग, ठीक।
तो गरम दल के जितने भी नेता थे सब एक्टिव हो गए इस घटना से 1905 के बंगाल विभाजन के बाद। और प्रमुख नेता कौन कौन कहाँ कहाँ क्षेत्र में सक्रिय थे बताता हूँ। बॉम्बे और पुणे में, बॉम्बे और पुणे में बाल गंगाधर तिलक, बीजीटी लिख रहा हूँ, बाल गंगाधर तिलक। पंजाब में लाला लाजपत राय और अजीत सिंह। मद्रास में जैसे अभी एक नेता है पी चिदम्बरम, ये चिदम्बरम पी है, चिदम्बरम पिल्लई, चिदम्बरम चिदम्बरम पिल्लई, ठीक। ये सब के सब नेता एक्टिव हो गए कि बोला भैया अब मौका मिला, अब खुल के विरोध करेंगे। और सबसे प्रमुख बात बंगाल में कौन थे? तो बंगाल में थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, और इन्हीं लोग अभी नेतृत्व संभालेंगे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र, कृष्ण कुमार मित्र, ठीक। तो ये सारे नेता एक्टिव हो गए कि बोले नहीं अब अंग्रेजों का खुल के विरोध करने का समय आ गया है, और किए भी। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र के नेतृत्व में एक आंदोलन चलाया गया, जिस आंदोलन का नाम रखा गया स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन, Swadeshi and boycott movement, Swadeshi and boycott, boycott करना मतलब बहिष्कार करना, ठीक है, स्वदेशी एवं <clears throat> बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट। अब ये क्या स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन, बहिष्कार करेंगे किसका? अंग्रेजी वस्तुओं का, और स्वीकार करेंगे किसको? स्वदेशी वस्तुओं को, ठीक। कारण क्या, ये आंदोलन चालू करने का एकमात्र वजह ये था कि अंग्रेज यहाँ आए किस लिए थे? व्यापार करने के लिए, पैसा कमाने के लिए, अपना सामान बेचते थे। मैंने बताया था कि यहाँ से कच्चा माल ले जाते थे और इसको एक मार्केट बना के रखे थे, जितने भी फिनिश प्रोडक्ट होंगे यहाँ आके बेचेंगे, उसी से पैसा कमाते थे। तो बड़े नेताओं को ये मालूम था कि भैया इनकी कमर तोड़नी है तो आर्थिक चोट पहुंचाना जरूरी है, और वो एकमात्र तरीका यही था कि उनके सामान का बहिष्कार कर दिया जाए, कोई भी उनका आइटम नहीं यूज़ करेंगे, ठीक। तो क्या क्या बहिष्कार करना है? उनके वस्तुओं का बहिष्कार करना है, जैसे कपड़ा जो बन के आता था, मेनली कपड़े का व्यापार ज़्यादा था, ठीक, उसका बहिष्कार करना है। कोई नौकरी में है, सरकारी नौकरी, अब सरकारी नौकरी तो भारत का रहेगा नहीं, तो अंग्रेजों का रहेगा, तो सरकारी नौकरी का त्याग कर देना है। उन लोग कुछ उपाधि दे दी है उसको त्याग कर देना है। मतलब जो भी चीज़ अंग्रेजों का है ठीक है, समझ तो कुछ लोग जोश जोश में सरकारी नौकरी छोड़ दिए थे, दो साल बाद आंदोलन बंद हो गया। <laughs> फिर मांगने गए थे, मिलेगा क्या, चल भाई ऐसा, ठीक है। तो <clears throat> बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी क्या पहनना है, हाँ धोती कुर्ता, पढ़ना है अंग्रेजों का स्कूल छोड़ो, यहाँ भले पेड़ के नीचे पढ़ लेंगे बोले, ठीक, अपना खुद का स्कूल चलाएंगे। तो जितना भी देसी आइटम था उसको स्वीकार करना था, विदेशी आइटम का बहिष्कार करना था, ठीक है। स्टार्ट करने वाले कौन, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र। एक नाम पूछे तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ठीक है, मेन लीड में यही थे, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र। तो बंगाल में कौन से नेता, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र एक्टिव हो गए और ये गरम दल के नेता था और स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन इन्होंने चालू किया। और ये आंदोलन बहुत ज़्यादा सफल भी रहा, बहुत ज़्यादा चला। तो कांग्रेस ना चाहते हुए भी 1905 में कांग्रेस का सेशन होता है, बताओ कहाँ पे, बनारस में। कौन था अध्यक्ष? गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले बचपन में आप जब गांधी जी का ऐसे लेटर पढ़ते थे तो उनके पॉलिटिकल गुरु बताए जाते हैं गोपाल कृष्ण गोखले के, ठीक है। तो 1905 में कांग्रेस का बनारस में अधिवेशन होता है, जिसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, गोपाल कृष्ण गोखले। ये कट्टर नरमपंथी रहते रहते, कट्टर नरमपंथी नेता, ठीक है। अब ये स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन के प्रस्ताव को पास कर देते, ठीक है, स्वीकृति मिल जाती है। स्वदेशी आंदोलन को इसमें स्वीकृति दे दी जाती है, ठीक है, एक्सेप्टेंस मिल जाता है, ना चाहते हुए भी। ना चाहते हुए भी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जो तरीका उस आंदोलन में अपनाया जा रहा था वो तरीका कांग्रेस के नरमपंथी नेताओं का था ही नहीं, ठीक है, कि आंदोलन आंदोलन करें, मजबूर करें अंग्रेजों को, ऐसा नहीं था, ठीक है। तो लेकिन <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ उसी की तरफ जा रही थी और वहां पे अगर इसको स्वीकृति नहीं देते तो लोगों का कांग्रेस से विश्वास उठ जाता है कि नहीं। अब बीजेपी कोई प्रोविजन निकाले, कोई कानून निकाले, हर बार यही रहेगा कि कांग्रेस विरोध करेगी, कांग्रेस कोई निकालेगा बीजेपी विरोध करेगी। कई सारे ऐसे बिल जो पार्लियामेंट में अटके रहते हैं, जब कांग्रेस की सरकार थी बीजेपी उस पर अड़ी रही कि नहीं नहीं इसको पास नहीं करना, पास नहीं करना, पास नहीं करना है। जैसे बीजेपी की सरकार आई उसको पास कर दी, ठीक है, मतलब कानून का विरोध नहीं करते, पार्टी का विरोध करते हैं, ठीक। तो विरोध जायज़ है, सबको अपना अपना पार्टी संभालना है। लेकिन अब देखो कोई ऐसा मूवमेंट हो, कोई ऐसा एक्ट हो जिससे लोगों की भावनाएं जुड़ी रहे। अब मान के चलो पाकिस्तान पे हमला करना है, अब उस पर भी कांग्रेस विरोध करे तो सारी जनता उसके खिलाफ हो जाएगी। तो ना चाहते हुए भी कांग्रेस को क्या करना पड़ा, इसको स्वीकृति देनी पड़ी, ठीक है। अब ये इतना फेमस हुआ, लोग गरमपंथी के नेता लोग उभर के आने लगे, लोगों के चहेते बन गए। 1906 में अधिवेशन हुआ, कहाँ पे बताओ?
कलकत्ता में। अब यहाँ कलकत्ता अधिवेशन में गरमपंथी नेता चाहते थे कि हमारे ही बीच का कोई सदस्य इसकी अध्यक्षता करे कांग्रेस सेशन का, लेकिन नरमपंथी को मालूम था कि भैया उधर बन गया, इनको दबदबा हो जाएगा, जो कि होने नहीं देना है, हमारे हाथ से कांग्रेस फिसल जाएगी। तो दोनों में वाद विवाद की स्थिति पैदा हो गई। एक तरफ बाल गंगाधर तिलक को बोला जा रहा था कि उनको अध्यक्ष बनाया जाए या लाला लाजपत राय को बना दो, और इधर रास बिहारी घोष सामने थे, लेकिन दादा भाई नौरोजी आए और मामले को शांत कर दिए, बोले इस बार मैं कर लेता हूँ अध्यक्षता, किसी कोई परेशानी है क्या? तो बोले नहीं चलो ठीक है, दादा भाई नौरोजी। ठीक, बहुत बड़े नेता थे, बहुत पहचान था, ठीक है, इनका लंदन तक पहचान था, ठीक, उधर के संसद में उठते बैठते थे। तो कलकत्ता में अधिवेशन कर दिया दादा भाई नौरोजी, उसमें भी कुछ उनसे संबंधित प्रस्ताव पारित हुए, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा दिल दुखा किनका, गरमपंथी होगा कि चलो ठीक है हमारे बीच कोई, हमारे बीच के कोई नेता नहीं बन पाए, ठीक। अब 1907 में अधिवेशन हुआ कहाँ, सूरत में, लेकिन ये अधिवेशन होने वाला था पूना में, ठीक है, हुआ तो सूरत में, पूना को याद भी नहीं रखना है, लेकिन ये अधिवेशन होने वाला था पूना में, और अभी भी वो आंदोलन सक्रिय था, ठीक है, और गरमपंथी नेता प्रयास कर रहे थे कि हमारा आंदोलन बाहर जाए, बंगाल के बाहर जाए, बाकी पूरे भारत में फैले, ठीक। अब पूना गढ़ था किसका, बाल गंगाधर तिलक का, और एकदम हुजूम लग जाता था जहां बाल गंगाधर तिलक आए, मतलब भीड़ इकट्ठा हो जाती थी, ठीक है। और उसका कारण था, अभी ये आगे चल के history में पढ़ेंगे, अठारह सौ तिरानवे में इन्होंने गणपति महोत्सव चालू किया। अभी जो मनाते हो ना गणपति उत्सव, ठीक, कौन चालू किया? बाल गंगाधर तिलक महोत्सव, ठीक है। अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी महोत्सव, मतलब महाराष्ट्र में भगवान को गाली दे सकते हो, शिवाजी को नहीं, ठीक है। तो गणपति महोत्सव और अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी महोत्सव क्यों चालू किया होगा सोचें। अभी मैं आपको मैं अपने नाम से बुलाऊं ना, कहीं पे आंदोलन करना है तो नहीं आओगे कोई, लेकिन भगवान के नाम से बुलाऊं या कोई ऐसे लीडर जो सम्मानीय व्यक्ति हैं, ठीक, उनके नाम से बुलाऊं तो पूरा भीड़ इकट्ठा हो जाएगा, होगा, ठीक। तो लोगों को मा-, इनको बाल गंगाधर तिलक को मालूम था कि भैया लोगों को एकजुट कैसे करना है, तो शिवाजी के नाम से यूनाइटेड थे, ठीक, गणपति के नाम से यूनाइटेड थे। तो गणपति महोत्सव और शिवाजी महोत्सव स्टार्ट किया। अभी तक कितना साल हो गया बताओ, यहाँ पे इतनी भीड़ इकट्ठा होती थी, कोई भी भाषण देना है, कोई विचारों का प्रचार प्रसार करना है या प्रदान करना है, एक दूसरे को देना है, तो ये भीड़ काम आ जाती थी। तो बहुत फेमस नेता थे कौन, बाल गंगाधर तिलक। अब कांग्रेस को मालूम था कि भैया अगर ये सेशन पूना में हो जाएगा ना तो बखेड़ा खड़ा हो जाएगा, वहां लोग सारे लोग किसका समर्थन करेंगे, बाल गंगाधर तिलक। तो नरमपंथी नेता साजिश करके पूना में सेशन नहीं होने दिए, कहाँ करवा दिए इसका, सूरत में।
ठीक, तो गरमपंथी नेता समझ गए, ये मालूम था कि भैया सूरत में हो गया मतलब <clears throat> हमारे पहुंच से दूर हो गया। तो दिसंबर महीने में ये सेशन होता था, ठीक। अब बाल गंगाधर तिलक का मूड खराब हुआ, वो क्या किए, दिसंबर मतलब ये जो सेशन होना था उससे पहले जा जाके जा जाके बहुत सारा भाषण दे दिया। अब उनको लगा कि मैं यहाँ के लोगों को भी प्रभावित कर दिया हूँ। अब जब सूरत अधिवेशन हुआ, सूरत अधिवेशन हुआ तो यहाँ पे फिर बोले कि भैया अब जो अध्यक्षता करेंगे वो कौन करेंगे, गरम दल के नेता करेंगे। लेकिन वाद विवाद फिर से स्थिति उत्पन्न हुई, दादा भाई नौरोजी बोले कि मैं बैठता हूँ, मैं बैठता हूँ, फिर इसी को बैठा दिए, बताया था, ठीक। तो फिर गरम दल के नेता बोले कि एक काम करो, वोटिंग कर लेते हैं। बोले ठीक है। जब भी सर्वसम्मति से नहीं चुना जाता था तो क्या करते थे, वोटिंग करवाते थे। तो वोटिंग करवाए, इधर बाल गंगाधर तिलक और उधर रासबिहारी घोष। तो लगा कि इतना भाषण दिए भाई, तगड़ा लोग आए भी थे, जीतेंगे करके, लेकिन नहीं होता कभी कभार एग्जिट पोल गलत आंसर दे देता है, ठीक है। तो बाल गंगाधर तिलक वर्सेस रासबिहारी घोष हो गया और इसमें ये इलेक्शन हार गए, ये जीत गए। तो पहले से इसी खखवाए हुए थे, ठीक है, एक्सपेक्टेशन के खिलाफ रिजल्ट आ गया, बोलो ठीक। अब उसमें बता रहा हूँ, <clears throat> मदन मोहन मालवीय एक नरमपंथी नेता थे। तो जब भी ये बाल गंगाधर तिलक या लाजपत राय कुछ बोलने के लिए जाते थे, इनको बैठा दिया जाता था, ठीक है, अरे बैठो बैठो, जैसे यहाँ देखना लोकसभा स्पीकर है, कोई भी बोल रहा है अरे आप बैठिए आप बैठिए, हाँ थोड़ा मार मार के बोलते हैं कि नहीं बोलते, ठीक है। तो इन लोग कुछ भी बोलने जाते थे बैठा देते थे। इस बीच में किसी को मस्ती सूझा होगा और वाकई में ऐसी हुआ, जूता निकाल के फेंक के मार दी, भीड़ में ऐसी करते ही, ठीक, हम भी किए, चप्पल उठा के ऐसे फेंक दिए, पानी जो पीने रखे उसको पिचक दिए, ठीक, अभी भी करते हैं। तो ऐसी किया, लेकिन वो गलती से चप्पल जूता किसको पड़ गया, फिरोज शाह मेहता को पड़ गया। तो बताया जो भी नरम दल था सब में, ठीक, गर्मी आ गई। तो इसी लड़ाई झगड़ा में छीना झपटी में बहुत मारपीट हुआ, ठीक है, पुलिस बुलाया गया और इन सबको गरमपंथी नेता को भगा दिए बाहर। क्लियर। तो यहीं पे क्या हो गया, सूरत विभाजन बुलाता है, कांग्रेस का बंटवारा हो गया, कांग्रेस का विभाजन हो गया, कांग्रेस का विभाजन हो गया, ठीक। अब जब अलग हो गए तब इनको मालूम चला कि यार नहीं, नरम दल का काम गरम दल के नेता के बिना नहीं बन पा रहा और गरम दल का काम नरम दल के नेता के बिना नहीं हो पा रहा है। जब तक एक रहते तब वैल्यू नहीं मालूम चलती, अलग अलग हो जाते तो वैल्यू मालूम चलती है, ठीक है। वैसे इनको भी वैल्यू मालूम चली, ठीक, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं अंग्रेज कुछ बात सुनते थे तो नरमपंथियों की वजह से, क्योंकि उनके साथ उनको संबंध बना के चलना था, ठीक, और ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ किस लिए आ पाता था, गर्मपंथी नेताओं की वजह से आ पाता था, क्योंकि उनका कनेक्शन डायरेक्ट लोगों के साथ था। तो दोनों को मालूम चल गया कि भैया ये अलग अलग रहने से तो फायदा नहीं होगा। तो इनमें जो तकरार थी 1916 में जाके क्लियर हुई। 1916 में ये विभाजन रद्द हुआ, मतलब इनके बीच क्या हो गया, सुलह हो गया। सुलह से सोलह याद कराया था आपको, ठीक है, जिसकी प्रमुख एनी बेसेंट याद है, ठीक है, चलो। तो एनी बेसेंट ने सुलह करवा दिया था 1916 में, कांग्रेस का <clears throat> विभाजन उस समय रद्द हुआ, आगे चल के फिर अलग हो गए, ठीक। अब ये जो स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन हुआ इसका क्या हुआ, तो ये आगे चल के ठंडा पड़ गया। ठंडा पड़ने का मेन कारण क्या था, नेताओं की गिरफ्तारी, ठीक। जितने भी बड़े नेता थे ना सबको जेल में डाल दिए, ठीक। कोई इतना अत्याचार किए कि सब भाग गए, कोई छोड़ के भाग गया, किसी गिरफ्तार कर लिए, तो ये आंदोलन धीरे धीरे क्या हो गया, ठंडा हो गया। तो इस विभाजन के, इस विभाजन के फलस्वरूप किसको बेनिफिट नहीं मिला, नरमपंथी नहीं मिला, गर्मपंथी नहीं मिला, किसको बेनिफिट मिल गया, अंग्रेजों को मिल गया, ठीक है। अलग हो गए तो कांग्रेस कमजोर होगी, इसका बेनिफिट किसको मिला, अंग्रेजों को मिला। अब आपको ये जितना भी कहानी बताऊंगा तो आपको ऐसा लगेगा कि गर्मपंथी सही है, नरमपंथी सही नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। सब अपने अपने तरीके से लड़ाई लड़ना चाहते हैं। महात्मा गांधी भी उतना जरूरी थे जितना सुभाष चंद्र बोस, लेकिन विचारधारा अलग था, तरीका अलग था, ठीक है। तो जैसे महात्मा गांधी के विचार था कि भैया साधन और साध्य दोनों पवित्र होने चाहिए, साधन और साध्य मतलब मंजिल और रास्ते दोनों पवित्र होने चाहिए। सुभाष चंद्र बोस का ठीक विचारधारा उल्टा था, वो बोले कि भैया बस साध्य जरूरी है, मंजिल अच्छा होना चाहिए, बाकी रास्ता कैसा भी हो, गलत रास्ता हो सही रास्ता हो, ठीक। अब इन लोग क्यों इसको सपोर्ट नहीं कर रहे थे, तो उनका भी तर्क बता देता हूं ताकि आपको एक गलतफहमी ना रहे कि इन लोग बुरे थे। 1909 में आने वाला था मॉर्ले मिंटो सुधार, मार्ले मिंटो सुधार, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स बोलते हैं, मॉर्ले मिंटो सुधार। तो इसमें कांग्रेस के ये नेता, नरमपंथी नेता एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हमारे लिए कुछ सुधार लेकर आए। ये लोग ऐसी टूह दिखाते थे, आता था बहुत सारा अधिनियम एक्ट जिनमें बोला था कि भारतीयों के लिए कुछ सुधार लेकर आएंगे, लेकिन सुधार के नाम पे कुछ सुधार नहीं रहता था और बिगाड़ दिए उस टाइम। मुसलमानों को अलग से निर्वाचक मंडल दे दिए। कहानी पढ़ेंगे 1909 का। तो बस ये बताना चाह रहा हूँ कि उन लोग क्यों इसका सपोर्ट नहीं कर रहे थे खुल के, क्योंकि भैया अगर सपोर्ट कर देते ये स्वदेशी आंदोलन का खुलकर, तो क्या होता कि फिर अंग्रेजों के साथ संबंध बिगड़ता और इस सुधार में उनके लिए फिर कोई बातें नहीं लिखी जाती। ऐसे भी नहीं किए, वैसे भी नहीं किए, ठीक है। हमेशा इन लोग झूठे वादे करते थे जो पूरा नहीं करते, ठीक। हुआ भी, 33,000 भर्ती लेके आएंगे, <laughs> लाए क्या नहीं, ठीक। चलो, तो ये कारण था, ये नरमपंथी नेता इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। यहाँ तक कहानी समझ आई, ठीक है, ओके। एक बार देख लो इसको, कुछ समझ आ जाए तो।
अच्छा, इस आंदोलन में किसने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया ये पूछा है तो महिलाएँ, महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। बोले घर में तो आंदोलन करते ही थे, बोले सास ससुर के खिलाफ, बाहर भी कर लेंगे क्या दिक्कत है, ठीक है। तो महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। और किन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया तो किसानों ने पार्टिसिपेट नहीं किया और मुसलमानों ने, किसान वर्ग थे और मुसलमान ये पार्टिसिपेट नहीं किए, ठीक है, ये दोनों पार्टिसिपेट नहीं किए। क्या कारण रहा होगा? देखो अभी यहाँ पे मैं ओबीसी के लिए रिजर्वेशन लेके आ जाऊँ, ठीक है, मान के चलो मैं नेता हूँ, मंत्री हूँ और मैं रिजर्वेशन लेके आ गया ओबीसी के लिए, कितना परसेंट? पचास परसेंट। तो जितने ओबीसी हैं उन लोग तो समर्थन करेंगे ही, है नहीं, ओबीसी वाले समर्थन करेंगे, बाकी लोग विरोध करेंगे। तो ये तो कहीं ना कहीं मुसलमानों के हित के लिए ही था, उनके लिए समझ लो एक अलग राज्य बन गया, बांग्लादेश के रूप में एक अलग क्षेत्र, एक अलग राज्य बन गया, प्रशासन सच में अच्छा हो जाता उनके लिए, उनको ज़्यादा मौका मिलता, ठीक, अलग एक राष्ट्र के नाम से जानते हैं, उस समय भले राष्ट्र नहीं था लेकिन एक अलग क्षेत्र के नाम से जानते हैं, मुस्लिम आबादी वहाँ पे मेजोरिटी में होती, तो भैया ये काहे इसका विरोध करेंगे, और अंग्रेज तो चाहते थे ऐसा, ठीक। और ये कहीं ना कहीं बंगाल विभाजन हुआ तो अंग्रेज अपने जो उनका ड्रीम था समझ लो वो सक्सेसफुल भी हो गया। कैसे आगे चल के एक पार्टी बन गई मुस्लिम लीग, अलग हो गई, ठीक है, एक मुस्लिम लीग अलग से पार्टी बन गई। चलो मुसलमानों का शामिल नहीं होना तो लाजमी था, किसान काहे शामिल नहीं हुए? तो किसानों को लगता था ये जितना भी सब आंदोलन वगैरह है ना, ये सब बड़े लोगों का चोचला है, अमीरों का चोचला है। कांग्रेस में जो नेता भी थे वो सारे के सारे अमीर थे, शहरी थे और वाकई में ऐसे थे। आपको लगता होगा मोहनचंद करमदास गांधी बहुत गरीब थे, तो नहीं है भैया, ठीक है, इतना पैसा था जितना भी मोदी और भूपेश बघेल के पास भी नहीं होगा, बहुत पैसा था, ठीक। तो वाकई में जितने नेता रहते थे ज़्यादातर शहरी रहते थे और अमीर रहते थे, ठीक है, अच्छे अच्छे पद पे रहते थे, बुद्धिजीवी लोग रहते थे। तो किसानों को लगता था कि भैया क्या बहिष्कार करें, एक ठोक धोती पहना उसको भी मैं जला दूं <laughs> तो क्या पत्ता पहन के घूमूं मैं, ठीक। तो किसानों को लगता था कि भैया ये सब हमसे ना पाएगा, ठीक, खेती किसानी करने जाना है, कोई आंदोलन में रैली में शामिल नहीं होना है, तो किसानों, किसान वर्ग जो थे वो शामिल नहीं हुए। इतनी सी बात समझ आई, ठीक। आगे ये भी देख लो, अब मेरे ख्याल से ये सारे अधिवेशन तीनों याद हो जाएँगे। उन्नीस सौ पाँच का बनारस, उन्नीस सौ छह का कलकत्ता, उन्नीस सौ सात का सूरत। इसकी अध्यक्षता रासबिहारी घोष ने की थी, ये वाला दादा भाई नौरोजी। उन्नीस सौ आठ का भी यही किया रासबिहारी घोष, ठीक।
चलो <clears throat> यहाँ से भी कुछ डेटा या फैक्ट्स देख लेते हैं। 1905 में लॉर्ड कर्जन, अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ पाँच, ये क्या है? 1905 में बंगाल विभाजन हुआ, बंगाल विभाजन की। ये लॉर्ड कर्जन का कार्यकाल अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच द्वारा 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई। ये ध्यान रखना, जो वर्ड यूज किया है वो है घोषणा। अनाउंसमेंट करना अलग चीज होता है, लागू होना अलग चीज होता है। तो 19 जुलाई 1905, सर डेट याद रखना है कि हाँ बिल्कुल याद रखना, 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई और 7 अगस्त 1905 को बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन की घोषणा की गई। और <clears throat> इसका थीम क्या था? वंदे मातरम। वंदे मातरम का गायन किया गया था। बंगाल विभाजन का विरोध किया गया और प्रमुख नेता जो अलग अलग क्षेत्र से उभरे कौन कौन थे? बंबई पुणे में बाल गंगाधर तिलक, पंजाब में लाला लाजपत राय और अजीत सिंह, मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई, बंगाल में सुरेंद्र बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र। और इन्हीं दोनों की प्रमुख भूमिका थी वो आंदोलन चालू करने में। ये बंगाल विभाजन के तहत दो भागों में बांटा गया, पश्चिम बंगाल और पूर्वी बंगाल। पश्चिम बंगाल में बंगाल, बिहार, उड़ीसा ये सब शामिल थे और पूर्वी बंगाल में बांग्लादेश और असम शामिल थे। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन कर दिया गया। अस्तित्व में कब आया? 16 अक्टूबर 1905। तो बोले सर ये 7 अगस्त क्या है? ये स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन की घोषणा की गई थी। बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? उन्नीस सौ, उन्नीस जुलाई 1905। जब जुलाई के बाद अगस्त में इसके विरोध में आंदोलन चालू किया गया और ये जो 19 जुलाई 1905 को घोषणा किया गया था बंगाल विभाजन का, वो लागू कब हुआ? तो 16 अक्टूबर 1905। ये डेट भी याद करना है, डेट मंथ सब याद करना है, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किए गोपाल कृष्ण गोखले 1905 के बनारस अधिवेशन में, करना मजबूरी था, ये भी बताया। 1906 में दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द दिया। अच्छा ये पूछा जाता है एक सवाल कि स्वराज शब्द सबसे पहले किसने दिया? तो दादा भाई नौरोजी ने दिया था, ठीक है। स्वराज का अर्थ स्पष्ट नहीं था। स्वराज मतलब कैसा स्वराज, कि पूर्णतः आजादी, कि अंग्रेजों के अधीन एक डोमिनेंट स्टेटस का दर्जा हो, बट वो स्वराज शब्द दिए थे, ठीक। कांग्रेस में नरम दल और गरम दल, इसको भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो कांग्रेस में नरम दल और गरम दल, एक टाइम पीरियड माना जाता है कि 1885 से 1905 तक नरम दल का प्रभाव था भारत में और 1905 से 1909 गरम दल का प्रभाव था, ये माना जाता है, ठीक है। दोनों का अपना अपना टाइम पीरियड था, <clears throat> प्रभाव था, ऐसा नहीं कि अलग अलग टाइम में थे, दोनों एक ही समय में मौजूद थे। ये टाइम नरमपंथियों का समय चल रहा था और वो टाइम गर्मपंथियों का, ठीक। नरमपंथियों का योगदान क्या था? देखो नरमपंथी सबसे पहले क्या पीपीपी मॉडल पर चलते थे, प्रेयर, प्रोटेस्ट और पेटिशन है, प्रेयर, पेटिशन और प्रोटेस्ट। आर्थिक शोषण की नीति की निंदा करते थे, लोगों को जागरूक करते थे, निंदा करते थे, संवैधानिक सुधार की मांग करते थे, प्रशासनिक सुधार की मांग करते थे, नागरिक अधिकारों की रक्षा की बात करते थे। ये सारा काम किसका रहता था? नरमपंथियों का रहता था और उनका ये योगदान रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कुछ नहीं करते थे, ऐसा नहीं है, सब करते थे, ठीक।
अब देखो 1905 में बंगाल विभाजन हुआ और उसके फलस्वरूप स्वदेशी आंदोलन चालू हुआ, जिसमें विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार भी शामिल था। तो गर्मपंथी चाहते थे कि स्वदेशी आंदोलन का प्रचार प्रसार बंगाल के साथ साथ पूरे भारत में हो, लेकिन नरमपंथी ऐसा नहीं चाहते थे। और इसी के चलते आगे चल के विवाद हुआ 1906 में, फिर 1907 में, 1907 में विभाजन हुआ सूरत का। ठीक, अधिकतर नरमपंथी नेता था शहरी। ये सब कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में, उसी को मैं पॉइंट बना के डाल दिया हूँ। अधिकतर नरमपंथी नेता थे शहरी और अमीर। दादा भाई नौरोजी ने स्वशासन और स्वराज की मांग की। ओके, 1906 में कलकत्ता अधिवेशन हुआ, इसके बारे में भी पढ़ा दिया हूँ, जो जिसकी अध्यक्षता किसने की थी, दादा भाई नौरोजी ने। ये कुछ मुद्दे थे जिन पर चर्चा किया गया, प्रस्ताव लाया गया था, स्वदेशी आंदोलन, स्वशासन, बहिष्कार आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा, इसको छोड़ो। गर्मपंथी के बारे में भी देख लेते हैं। तो गर्मपंथी के क्या सिद्धांत रहते थे, ये ब्रिटिश शासन के खिलाफ घृणा घृणा फैलाते थे लोगों के मन में, ठीक है। जन समूह की शक्ति में विश्वास करते थे। नरमपंथी को मानना था कि आम जनता को कहाँ इतना नियम कानून मालूम है, उनको समझ है राजनीति की, तो लोगों को वो दूर रखते थे, आम जनता को दूर रखते थे। लेकिन गर्मपंथी को मानना था कि भैया संगठन में ही शक्ति है, जैसे बाल गंगाधर तिलक बताया अठारह सौ तिरानवे से प्लानिंग चल रहा था उनका, ठीक। तो जन समूह की शक्ति में विश्वास रखते थे, स्वराज मुख्य लक्ष्य था, प्रत्यक्ष राजनीतिक भागीदारी, इनका मानना था कि हम खुद पार्टिसिपेट करेंगे राजनीति में और सुधार लेकर आएंगे, ना कि अंग्रेजों से मांगेंगे सुधार की, ठीक। <clears throat> गर्मपंथी नेता फेमस कौन कौन थे अगर पूछा जाए तो लाल बाल पाल, ये तीन नेता तो याद ही रख लेना, लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, उसके अलावा अरविंद घोष, ठीक है। आगे चल के देखो इन लोगों को इतना टॉर्चर किया जाता है बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष को कि कुछ समय बाद ये राजनीति से संन्यास ले लेते हैं, ठीक है, राजनीति से संन्यास लेते हैं बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष, ये अपने अंतिम सांस तक लड़ते हैं, ठीक। 1907 में गर्मपंथी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था, उसके बाद ये अरविंद घोष, बिपिन चंद्र पाल, ये दोनों राजनीति से संन्यास ले लिए, ये भी बताया, ठीक। कुछ ये लाल बाल पाल के बारे में थोड़ा सा हम डिटेल देख लेंगे क्योंकि ये प्रमुख नेता है। लाल से लाला लाजपत राय, इनको शेरे पंजाब और पंजाब केसरी बोला जाता था, ठीक। तो शेरे पंजाब और पंजाब केसरी के नाम से कौन जाने जाते थे? लाला लाजपत राय। भगत सिंह मत मार देना, शेरे पंजाब और पंजाब केसरी कौन? लाला लाजपत राय, ठीक। इनकी मृत्यु कैसे हो गई? तो साइमन कमीशन, ये कई सारे मूवीज आप देखे होंगे पुराने हिस्टोरिकल जो आज़ादी से रिलेटेड, तो उसमें ये घटना दिखाई जाती है। अभी साइमन कमीशन क्या था आगे डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी फिलहाल सुन लो। स से सत्ताईस और स से साइमन, साइमन कमीशन का गठन कब हुआ पूछोगे तो साइमन कमीशन का गठन कब हुआ? स से साइमन, स से सत्ताईस। इसमें कितने मेंबर थे? स से साइमन, स से सत्ताईस, स से सात मेंबर, ठीक। तो साइमन कमीशन का गठन हुआ, सात मेंबर थे। और ध्यान रखना ये अंग्रेजों अंग्रेजों की ही पॉलिसी थी, समझ लो। साइमन कमीशन का गठन किए। कमीशन का काम क्या था? भारतीयों के लिए कुछ सुधार की व्यवस्था करना। लेकिन इसका विरोध इसलिए हुआ कि भैया भारतीयों के हित में बात करने की बात की जा रही है, लेकिन कोई भी भारतीय उसमें मौजूद नहीं है। मान के चलो महिलाओं के हित के लिए मैं कोई कमेटी गठित करता हूं और उसमें महिलाएं नहीं रखूं फिर आप लोगों को लगे ना भैया महिला ही नहीं है, पुरुष कैसे हमारे अच्छे के लिए सोचेंगे। इसमें एक भी भारतीय नहीं थे, इसलिए ज़्यादा विरोध हो रहा था। अभी फिलहाल इतना ही काम करना। तो बोले सर इधर 1928 कैसे लिखा है? तो गठन हुआ था 1927 में, पहुंचते पहुंचते 28 हो गया। तुरंत सब सातों सातों फ्लाइट में उड़ के तो नहीं आ जाएंगे, ठीक, जहाज में आ रहे थे, टाइम लगा, ठीक है। तो साइमन कमीशन जब इधर आया भारत, तो उसका काफ़ी ज़्यादा क्या किए, विरोध किए, वहीं पे जाम कर दिए थे और Simon go back, Simon go back करके नारा लगा रहे थे। लाठी चार्ज हुआ तो लाठी चार्ज में इनके सर पे वार कर दिया अंग्रेज लोग, और तुरंत नहीं खत्म हुए, कुछ दिन बाद मरे, ठीक। तो <clears throat> इसी का विरोध करते करते इनकी मृत्यु हो गई। इनके गुरु कौन थे? मैजिनी। मैजिनी ने, मैजिनी ने इनको कोई शिक्षा दीक्षा नहीं दी थी, बस गुरु माना था, मान लेते थे। जैसे एकलव्य था, द्रोणाचार्य नहीं पढ़ाऊंगा बोल दिए तो मान लिए गुरु, बस वैसे ही मैजिनी को गुरु माने थे। ये इटली के राष्ट्रपिता कहलाते हैं, जैसे हमारे भारत के राष्ट्रपिता कौन? महात्मा गांधी, वैसे इटली के राष्ट्रपिता थे मैजिनी, ठीक। और मैजिनी की एक किताब थी द ड्यूटी ऑफ मैन, इसका उर्दू में अनुवाद किया लाला लाजपत राय ने। तो ये लाला लाजपत राय के बारे में थोड़ी सी जानकारी थी, इसको आप याद रखना। बाल गंगाधर तिलक, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस पर इन्होंने अनुनय विनय और विरोध का आरोप लगाया, अनुनय विनय का आरोप लगाया, ठीक है। आईएनसी पर प्रार्थना याचना का आरोप लगाया, मतलब इसको क्या बोलते थे कि सिर्फ तुम इतना ही काम करते रह जाओगे, इसको बैंकिंग इंस्टीट्यूट का दर्जा दे दिया, ठीक है, बैंकिंग इंस्टीट्यूट, भिखमंगी संस्था, ऐसा बोल दिया, ठीक। आगे चल के इंडियन नेशनल कांग्रेस की नीति समाप्त हो गई, किसके लीडरशिप में? बाल गंगाधर के लीडरशिप में, ठीक। आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस गर्मपंथियों के प्रभाव में आया 1905 1906 के बाद। और इतना सब डिटेल याद रखना। भारतीय शांति का जनक बाल गंगाधर तिलक को बोला गया, किसने, किसके द्वारा? वैलेंटाइन शिरोल। ये क्या है देखो, इससे पहले ज़्यादा कुछ खास ये गर्मपंथी लोग एक्टिव नहीं थे, 1905 के बाद एक्टिव हो गए। तो इंडिया में अशांति फैली हुई थी, ठीक है, सब अंग्रेजों का विरोध कर रहे थे, अंग्रेजों की नीतियों का विरोध कर रहे थे। तो वहाँ की सरकार ने वैलेंटाइन शिरोल को भेजा कि भैया जाओ पता करो कि किस लिए वहाँ अनरेस्ट है, ठीक है, अनरेस्ट है, बेचैनी है, ठीक, अशांति है। तो वैलेंटाइन शिरोल जब यहाँ आए तो दो लोगों को इस अशांति का जनक बताया, व्यक्ति के रूप में बाल गंगाधर तिलक को और एक समाज या संस्था के रूप में आर्य समाज को। आर्य समाज, ठीक। तो इंडियन अनरेस्ट का दर्जा दे दिया किसको? बाल गंगाधर तिलक को। अब इस बात से इतना खपा हो गया कि वो उनके खिलाफ लड़ाई लड़ने चल दिए थे कोर्ट में, ठीक। खैर वो बात की बात है। तो भारतीय शांति का जनक किसको बोला जाता है? बाल गंगाधर तिलक को। किसने बोला? वैलेंटाइन शिरोल ने बोला।
1908 से 1914 छह साल इनको जेल हुआ। देखो वैसे भी अंग्रेज़ चिढ़े हुए थे, मौके के इंतज़ार में थे कि भैया बहुत उचके हो तुम, अभी कुछ मौका दो तो हम तुमको जेल में डालें, और ये मौका दे भी दिया। 1907 में विभाजन हो ही गया, वैसी धरपकड़ चालू ही था। ये एक पत्रिका जारी करते थे जिसका नाम था केसरी। तो केसरी पत्रिका में उल्टा सीधा लिख दिए होंगे अंग्रेज़ के खिलाफ, तो मौका मिल गया उनको, तो जेल में डाल दिया, मांडले जेल। अब मांडले जेल कहाँ है? म्यांमार में, बर्मा में, ठीक। तो छः साल के लिए जेल में डाल दिया उन्नीस सौ आठ से उन्नीस सौ चौदह। और यही सब कारण था, बड़े बड़े नेता गिरफ्तार हो गए, कोई भाग के चले गए, ठीक है। तो उस वजह से जो स्वदेशी आंदोलन था वो ठंडा पड़ गया था। जेल में इन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम था गीता रहस्य। ये बाल गंगाधर तिलक के बारे में ध्यान रखना, ये दो पत्रिका के लिए फेमस थे, एक मराठा और एक केसरी। मराठा जो था वो मराठी में नहीं था, किसमें था? अंग्रेजी में। जो केसरी था वो मराठी में था। गणपति महोत्सव इन्होंने चालू किया था अठारह सौ तिरानवे में, शिवाजी महोत्सव चालू किया था अठारह सौ पंचानवे में। उन्नीस सौ बीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। कब मरे? उन्नीस सौ बीस में। तो VYAPAM में क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन से ऐसे नेता थे जो उन्नीस सौ बीस में एक असहयोग आंदोलन होता है, आगे चल के पढ़ोगे तो असहयोग आंदोलन को नहीं देख पाए, उनके प्रभाव को नहीं देख पाए। तो कौन नहीं देख पाए थे? बाल गंगाधर तिलक। क्यों? क्योंकि उनकी मृत्यु हो चुकी थी, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन पूछा था कि निम्नलिखित में से किसने, अब बेतुका सवाल है बट कैसे करोगे, पूछ दिया था, निम्नलिखित में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी नहीं उठाई? चार लोग उठाते हैं, ठीक है। तो ये बताइए, जो नोट्स बना हुआ है, जितने क्वेश्चंस आए हुए ना एग्जाम में, उसी को पॉइंट वाइज बना के डाल दिया, समझाने का काम तो अपने से कर देता हूँ, ठीक। तो महात्मा गांधी ने उठाई थी, सैफुद्दीन किचलू ने उठाई थी, शौकत अली ने उठाई थी। एक जो ऑप्शन था उसको स्किप कर दिया। तो एक स्टूडेंट पूछा सर तीन लोग उठाए थे, चौथा नहीं उठाया था? चौथा भी उठाया रहा होगा। क्वेश्चन में ऐसे ही पूछा था, चौथा ऑप्शन गलत था इसलिए नहीं डला है, ठीक। उसके बाद उन्नीस सौ बंगाल विभाजन हुआ, इसके खिलाफ स्वदेशी आंदोलन, ये सब तो पढ़ाई दिया। ये बंगाल विभाजन का टॉपिक है जो ऊपर भी डला हुआ है नीचे भी, इसमें और क्रमानुसार डाल दिया। उन्नीस सौ पाँच बंगाल विभाजन और इसी के फलस्वरूप स्वदेशी आंदोलन हुआ। उन्नीस जुलाई को घोषणा हुई, सात अगस्त को इसके खिलाफ टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन को पास किया गया, सोलह अक्टूबर को विभाजन प्रभावी हुआ और उन्नीस सौ ग्यारह में जो बंगाल विभाजन था वो रद्द हो गया, ठीक है। बंगाल विभाजन क्या हो गया? रद्द हो गया। अभी रद्द होने का कारण क्या था? उन्नीस सौ ग्यारह में ब्रिटेन के राजकुमार जॉर्ज पंचम यहाँ भारत आए। क्यों आए? तो भारत उनकी एक कॉलोनी थी, ठीक है, उपनिवेश था। तो देखे कि चलो भैया इस उपनिवेश में जाके घूम के देखा है, मान सम्मान मिलेगा, ठीक। तो ये भारत आए थे। अब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भैया दिल्ली दरबार आयोजन किया गया था, जैसे जब राज्योत्सव हो रहा है वैसे दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। इसको लगा कि बढ़िया मान सम्मान होगा, इज्जत होगा, फूल माला की बरसात होगी, ठीक है। बरसात तो हुई, लेकिन इसके जूते चप्पल की। तो जब ये रैली में चल रहा था तो जूता चप्पल फेंक के इसको मार दिए, पत्थर वत्थर फेंक के मार दिए। अभी नाराज हुआ, भैया इतना दूर से आया था मैं और लोगों में ये मैसेज जाएगा तो कितना बेइज्जती महसूस होगा।
तो बुलाया उस टाइम गवर्नर जनरल था हार्डिंग, बुलाया इधर आओ, बोले तुम्हारी जिम्मेदारी थी, काहे फेंक के मारे बोले। तो बताया कि क्या है लोगों में नाराजगी है, बोले किस लिए? तर 1905 में वो कर्जन आया था ना, बोले हाँ क्या किया वो, तो बंगाल विभाजन कर दिया, उसी का सब विरोध कर रहे हैं। अब हिंदी में गाली बकते थे उसको तो समझ नहीं आता था, और बताते भी थे क्यों बक रहे हैं करके, तो नहीं पल्ले पड़ता। तो हार्डिंग को बुला के पूछा तो बताया कि भैया इसलिए तुम मार खाए, बोला ठीक। तो बोले इसको रद्द करो, अब अगली बार आऊँगा तो जूता चप्पल नहीं पड़ना चाहिए। तो बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया 1911 में। क्लियर? ठीक, ये वाला टॉपिक हमारा कल का नहीं यार, इसको बढ़ा दिया क्या? चलो लॉर्ड कर्जन को बस दो मिनट लगेगा, सब इजीली याद हो जाएगा। लॉर्ड कर्जन इसको भी खत्म कर ही लेते हैं। अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच में आए थे, ये बताए इनके टाइम की कुछ घटनाएं याद कर लेना। ये पूछा जाता है इस आयोग की स्थापना किसने की, किसके अध्यक्षता में की गई। सिंचाई आयोग की स्थापना की गई सर कॉलिन स्कॉट मानक्रिफ द्वारा। मेरे को मालूम अभी नाम याद नहीं होगा और करना भी नहीं है, वैसे कीवर्ड पकड़ना कॉलिन। तो सिंचाई मतलब पानी हो गया, पानी साफ करते हैं और कॉलिन से भी साफ करते हैं, वैसे लेट करके याद कर लेना। ठीक, 1905 में बंगाल विभाजन किसने किया? कर्जन ने किया। अकाल आयोग की स्थापना की थी किसकी अध्यक्षता में? सर एंटनी मैकडोनल्ड की स्थिति, मैकडोनल्ड। तो कैसे याद रखोगे, मैकडोनल्ड का बर्गर आता है, तो अकाल मतलब खाने पीने वाली वस्तु और ये मैकडोनल्ड खाने पीने वाली वस्तु। ठीक, पुलिस और फौजी रिलेट कर लेना, कर सकते हो। पुलिस आयोग का गठन किया गया किसके अध्यक्षता में? एंड्रयू फ्रेजर, फ्रेजर से फौजी याद कर लेना। और क्या, विश्वविद्यालय आयोग, यूनिवर्सिटी कमीशन, इसकी, इसकी भी स्थापना की थी किसके अध्यक्षता में? टॉमस रैले। तो यूनिवर्सिटी कॉलेज रिलेट कर लेना और रैली, ज़्यादातर उस टाइम खाली पीली रहते हैं तो पाँच सौ के चक्कर में चले आते हैं रैली वैली में। ठीक है, तो टॉमस रैली, रैली तो विश्वविद्यालय। इसने भारतीय पुरातत्व विभाग की भी स्थापना की थी, इंडियन आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इतना याद रखना। ठीक है, उसके बाद ये लास्ट दो तीन पॉइंट और, ये तो कवर कर चुके हैं। कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक था? पूर्व तथा पाश्चात्य के मध्य एक बेहतर संबंध का समर्थक था? रविन्द्रनाथ टैगोर। देखो, कई लोगों को लगता था कि अंग्रेजी शासन अच्छी बात है, अच्छा है अंग्रेज यहाँ पे रूल कर रहे हैं, कम से कम पुरानी विचारधारा धीरे धीरे खत्म तो हो रही है जो एकदम जर्जर हो चुकी है। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को लगता था कि अंग्रेज आए तो अपने साथ साथ पाश्चात्य शिक्षा भी लेके आए, कल्चर भी लेके आए, वेस्टर्न कल्चर, और ये भारतीय लोगों के लिए जरूरी है। ठीक, रविन्द्रनाथ टैगोर को लगता था आगे चल के उन्नीस सौ उन्नीस की घटना के बाद इनका ये भ्रम दूर हो गया, पढ़ेंगे। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? कृष्ण कुमार मित्र ने। जब सूर्यनाथ बनर्जी सामने आ रहे थे कि स्वदेशी आंदोलन चालू करेंगे, तो उसके साथ साथ कृष्ण कुमार मित्र बोले कि एक काम करते हैं, साथ में बहिष्कार भी चालू कर देते हैं, एक तरफ एक्सेप्ट करो दूसरे को रिजेक्ट करो। तो एक कौन किया? कृष्ण कुमार मित्र ने। स्वदेशी आंदोलन में भाग नहीं लिया, किसने नहीं लिया? मुसलमान और किसानों ने। और महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, बोले कम से कम इसी बहाने घर के काम से छुटकारा मिलेगा, बोले ठीक है, बाहर जाएंगे घर में खाना बनाना नहीं पड़ेगा। ठीक, चलो ठीक है, इतना क्लियर। ठीक, आगे की कहानी कल देखेंगे। और बोलोगे तो सिमिलर टॉपिक है, नहीं? चलो ठीक, इतना बट पढ़ के आइएगा आप, ओके। किसी कोई डाउट हो तो पूछ सकते।